इसमें दो तथ्य है। हिंदू कहते हैं वह शिवलिंग है और मुस्लिम कहते हैं वह पानी का फव्वारा है। सवाल एक, अगर फव्वारा औरंगजेब ने बनाया था तो बिजली का आविष्कार हुए बगैर उसने पानी का फव्वारा कैसे बनाया था? अगर फव्वारा पानी के प्रेशर की तकनीक पर चलता था तो इसके लिए क्या मस्जिद अथवा वजूखाने के छत पर पानी की टंकी है? अगर है तो फिर सवाल वही आता है कि बगैर बिजली के पानी ऊपर टंकी में कैसे चढ़ता था? दो, फव्वारा को घेरने वाले गोल कुंड को फव्वारे से ऊंचा क्यों बनाया गया है, जिससे अंदर पत्थर ना दिखे? जबकि हम दुनिया का कोई भी फव्वारा देखें तो पानी उड़ाने वाला बीच का भाग हमेशा ऊपर रहता है। तीन, ऊपरी चित्र में साफ दिखता है कि अंदर का पत्थर गोल कुंडी के पानी के लेवल से नीचे है। ऐसा क्यों है? इस तरह फव्वारे का मुंह पानी के ही अंदर रखने से फव्वारे से पानी ऊंचा कैसे उठ सकता है? अगर यह सचमुच फव्वारे का सिस्टम है और उसे एक समय किसी ने बनाया है तो अंदर पत्थर का और बाहर का गोल कुंड सीमेंट का क्यों बनाया है? एक साथ बनाते वक्त या तो दोनों पत्थर से बनाता या दोनों सीमेंट से। मतलब क्या उस जगह अंदर का पत्थर पहले से मौजूद था जिसे घेर कर सीमेंट का ऊंचा गोल कुंड बाद में बनाया है? पांच, अंदर पानी का फव्वारा उड़ाने वाले पत्थर का साइज हद से ज्यादा जाड़ा और मोटा क्यों है? क्या यह बात संदेहास्पद नहीं है? छह, गोल कुंड को बिच के पत्थर के इतने नजदीक क्यों बनाया है? फव्वारा चालू होने पर पानी ऊंचा उड़कर उस कुंड के बाहर गिरने की संभावना है। इससे गोल कुंड के अंदर का पानी कुछ ही क्षण में खाली होकर फव्वारा बंद हो सकता है। ऐसा डिजाइन बनाने का क्या मतलब है? सात, फव्वारे का ऊपरी भाग सफेद और नीचे के पत्थर का रंग काला क्यों है? क्या ऊपर का भाग बाद में लगाया है? आठ, फव्वारा पानी के अंदर रहने पर क्या सिर्फ सीमेंट का ऊपरी भाग फट गया, जबकि नीचे पत्थर वैसे का वैसा है? नौ, सवाल सिर्फ फव्वारे का नहीं है। मस्जिद की पिछली दीवार मंदिर की है तथा नंदी भी फव्वारे को देख रहा है, इसलिए यह बात भी संदेह पैदा करती है। अंत में इतना ही कहूंगा कि हिंदू मंदिरों के बीच हिंदू नाम लिए हिंदू मंदिर के दीवार पर सटी ज्ञानवापी नामक मस्जिद कैसे आ गई? बरसों से जो भी मस्जिद में जाते हैं उनको पीछे की दीवार को देखते ही साफ पता चलता होगा वो जबरदस्ती तोड़े गए मंदिर में खड़े हैं। क्या इस तरह मस्जिद बनाना वाजिब है?